श्रीदुर्गास्ट शतीक प्रतम अध्याय हिंदी में, मेधा रिशिका राजा सुर्थ और समाधी को भगवती की महिमा बताते हुए मधु कैटब वद का प्रंध सुनाना। विनियोग, ओम प्रतम चरित्र के ब्रह्मा रिशी, महाकाली देवता, गायतरी छंट, नंदा शक्ती, रतदंतिका वीज, अगनी तत्व और रिग्वेद स्वरूप है। श्री महाकाली देवता की प्रसन्नता के लिए प्रतम चरित्र के जब में विनियोग किया जाता है। ओम चंडी देवी को नमसकार है। वकपालन करते थे, तो भी उस समय को लाविद्वनसी नाम के ख्षत्रिय उनके शत्रू हो गए। पांच, राजा सुर्थ की दंदिनीती बड़ी प्रबल थी, उनका शत्रूओं के साथ संग्राम हुआ। यद्यपी को लाविद्वनसी संख्या में कम थे तो भी राजा सुर्थ युद्ध में उनसे परास्थ हो गए। चेह, तब वे युद्ध भूमी से अपने नगर को लोट आये और केवल अपने देश के राजा होकर रहने लगे, समूची पृत्वी से अब उनका अधिकार जाता रहा, किन्तु वहाँ भी उन प्रबल शत्रूओं ने उस समय महभाग राजा सुर्थ पर आक्रमन कर साथ, राजा का बल्कशीन हो चला था, इसलिए उनके दुष्ट, बल्वान एवं दुरात्मा मंत्रियों ने वहाँ उनकी राजधानी में भी राजकिये सेना और खजाने को हतिया लिया आठ, सुर्थ का प्रभुत्व नश्ट हो चुका था, इसलिए वे शिकार खेलने के बहाने घोड़े पर सवार हो वहाँ से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए नौ, वहाँ उन्होंने विप्रवर मेधा मुनि का आश्रम देखा, जहां कितने ही हिंसक जीव अपनी स्वाभाविक हिंसावरिती छोड़कर परम शांद भाव से रहते थे मुनी के बहुत से शिश्य उस वन की शोभा बढ़ा रहे थे दस, वहाँ जाने पर मुनी ने उनका सतकार किया और वे उन मुनी श्रेष्ट के आश्रम पर इधर उधर विचरते हुए कुछ काल तक रहे ग्यारा, फिर मम्ता से आक्रिष्ट चित होकर वहाँ इस प्रकार चिंता करने लगे पूर्वकाल में मेरे पूर्वजों ने जिसका पालन किया था, वही नगर आज मुझ से रहत है पता नहीं, मेरे दुराचारी भरित्य गन उसकी धर्म पूर्वक रक्षा करते हैं या नहीं जो सदा मत की वर्षा करने वाला और शूर वीर था, वह मेरा प्रधान हाथी अब शत्रूँ के अधीन होकर न जाने किन भोगों को भोगता होगा जो लोग मेरी कृपा, धन और भोजन पाने से सदा मेरे पीछे-पीछे चलते थे, वे निश्चे ही अब दूसरे राजाओं का अनुसरन करते होंगे उन अप्रियली लोगों के द्वारा सदा खर्च होते रहने के कारण अत्यंत कर्ष्ट से जमा किया हुआ मेरा वह खजाना खाली हो जाएगा ये तथा और भी कई बातें राजा सुर्थ निरंतर सोचते रहते थे एक दिन उन्होंने वहां विप्रवर मेधा के आश्रम के निकट एक वैशिय को देखा और उससे पूछा भाई तुम कौन हो यहां तुम्हारे आने का क्या कारण है तुम क्यू शोग ग्रस्ट और अन्मने से दिखाई देते हो राजा सुर्थ का यह प्रेमपुर्वक कहा हुआ वचन सुनकर वैशिय ने विनीध भाव से उन्हें प्रणाम करके कहा बारह उन्नीस वैशिय बोला बीस मैं धनियों के कुल में उत्पन एक वैशिय हूँ मेरा नाम समाधी है 21 मेरे दुष्ट स्त्री पुत्रों ने धन के लोग से मुझे घर से बाहर निकाल दिया है मैं इस समय धन, स्त्री और पुत्रों से वन्चित हूँ मेरे विश्वसनिय बंधों ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया है इसलिए डहकी होकर मैं वन में चला आया हूँ यहां रहकर मैं इस बात को नहीं जानता की मेरे पुत्रों की, स्त्री की और स्वजनों की कुशल है या नहीं इस समय घर में वे कुशल से रहते हैं अत्वा उन्हें कोई कश्ट है 22-24, वे मेरे पुत्र कैसे हैं? क्या वे सदाचारी हैं अत्वा दुराचारी हो गए हैं? 25, राजा ने पूछा 26, जिन लोबी स्त्री पुत्रादी ने धन के कारण तुम्हें घर से निकाल दिया, उनके प्रती तुम्हारे चित में इतना स्नेय का बंधन क्यूं है? प्रती के प्रती प्रेम तथा आत्मिय जन के प्रती अनुराग को तिलांजली दे मुझे घर से निकाल दिया है, उन्हीं के प्रती मेरे हृदय में इतना स्नेय है महामते, गुनहीन बंधुओं के प्रती भी जो मेरा चित इस प्रकार प्रेम मगन हो रहा है, यह क्या है, इस बात को मैं जानकर भी नहीं जान पाता उनके लिए मैं लंबी सांसें ले रहा हूँ और मेरा हृदय अत्यंद रहकित हो रहा है 31, 33, उन लोगों में प्रेम का सर्वता अभाव है, तो भी उनके प्रती जो मेरा मन निश्थुर नहीं हो पाता, इसके लिए क्या करून 34, माकंडेय जी कहते हैं 35, तदनंतर राजाओं में श्वेष्ट सुर्ट और वह समाधी नामक वैशिय दोनों साथ-साथ में धमुनी की सेवा में उपस्तित हुए और उनके साथ यथा योगिन नयानुकूल विनेपूर्ण बरताव करके बैठे 36, राजा ने कहा 49, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, उसे बताईए 40, मेरा चित अपने अधीन ना होने के कारण वह बात मेरे मन को बहुत दख देती है 41, मुनिश्रेष्ट, यह जानते हुए भी कि वह अब मेरा नहीं है, अग्यानी की भाती मुझे उसके लिए डख होता है, यह क्या है इधर यह वैशिय भी घर से अपमानित होकर आया है, इसके पुत्र, स्ट्वी और भरित्यों ने इसे छोड़ दिया है 42, स्वजनों ने भी इसका परित्याग कर दिया है तो भी यह उनके प्रतियत्यंत हार्दिक्स ने रखता है इस प्रकार यह तथा में दोनों ही बहुत डखी है 43, जिसमें प्रत्यक्ष दोश देखा गया है, उस विशय के लिए भी हमारे मन में मम्ताजनित आकर्शन पैदा हो रहा है महाभाग, हम दोनों समझदार हैं, तो भी हम में जो मोह पैदा हुआ है, यह क्या है विवेक शून्य पुरुष की भाती मुझ में और इसमें भी यह मूर्ता प्रत्यक्ष दिखाई देती है 44-45, रिशी बोले, 46, महाभाग, विशय मार्ग का ग्यान सब जीवों को है 47, इसी प्रकार विशय भी सब के लिए अलग-अलग है, कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते और दूसरे रात में ही नहीं देखते 48, तथा कुछ जीव ऐसे हैं, जो दिन और रात्री में भी बराबर ही देखते हैं 49, पश्य और मृग आदी सभी प्रानी समझदार होते हैं, मनुष्यों की समझ भी वैसी ही होती है पचास, तथा जैसी मनुष्यों की होती है, वैसी ही उन्रिक पक्षी आदी की होती है यह तथा अन्यबाते भी प्राय दोनों में समान ही हैं समझ होने पर भी इन पक्षियों को तो देखो, यह स्वयम भूक से पीडित होते हुए भी मोवश बच्चों की चोंच में कितने चाव से अन्नके दाने डाने डाल रहे हैं नरश्रेष्ट, क्या तुम नहीं देखते कि यह मनुश्य समझदार होते हुए भी लोग वश अपने किये हुए उपकार का बदला पाने के लिए पुत्रों की अभिलाशा करते हैं यद्यपी उन सब में समझ की कमी नहीं है तथा पीवे संसार की स्थितिक जन्मरन की परंप्रा बनाए रखने वाले भगवती महामाया के प्रभाव द्वारा मम्ता में भवर से युक्त मोह के गहरे गर्थ में गिराए गए हैं इसलिए इसमें आश्चर्यन नहीं करना चाहिए जगदीश्वर भगवान विष्णु की योग निद्रारूपा जो भगवती महामाया है उनी से यह जगत मोहित हो रहा है वे भगवती महामाया देवी ज्यानियों के भी चित्त को बलपूर्वक्त खीच कर मोह में डाल देती हैं वे ही इस संपूर्ण चराचर जगत की स्विष्टी करती हैं तथा वे ही प्रसन होने पर मनुश्यों को मुक्ती के लिए वरदान देती हैं वे ही पराविद्या संसार्ट बंधन और मोक्ष की हितु भूता सनातनी देवी तथा सम्पूर्ण ईश्वरों की भी अधिश्वरी हैं इक्यावन अठावन राजा ने पूछा उन सट जिन्हें आप महामाया कहते हैं वे देवी कौन हैं उनका आविर्भाव कैसे हुआ तथा उनके चरित्र कौन कौन हैं ब्रह्म वेताओं में श्वेष्ट महर्शे उन देवी का जैसा प्रभाव हो जैसा स्वरूप हो और जिस प मस्त विश्व को व्याप्त कर रखा है तथा पी उनका प्राकट्य अनेक प्रकार से होता है वह मुझसे सुनो यद्यपी वे नित्य और अजन्मा हैं तथा पी जब देवताओं का कार्य सिधा करने के लिए प्रकट होती हैं उस समय लोग में उत्पन हुई कहलाती हैं कल्प भगवान विश्व के नाभी कमल में विराजमान प्रजापती ब्रह्माजी ने जब उन दोनों भयानक असुरों को अपने पास आया और को सोया हुआ देखा तब एका ग्रिचित होकर उन्होंने भगवान विश्व को जगाने के लिए उनके नित्रों में निवास करने वाल 72, देवी, तुम ही स्वधा और तुम ही वश्टकार हो, स्वर भी तुम्हारे ही स्वरूप हैं, तुम ही जीवन दाइनी सुधा हो, नित्य अक्षर प्रणव में अकार, ओकार, मकार इन तीन मात्राओं के रूप में तुम ही स्थित हो, तथा इन तीन मात्राओं के अतिरिक जो बिंदुरूपा नित्य अर्धमात्रा है, जिसका विशेश रूप से उच्चारन नहीं किया जा सकता, वह भी तुम ही हो। जो बिंदुरूपा, महामेधा, महास्मृती, महामोहृपा, महादेवी और महासुरी हो। इतना ही नहीं, जितने भी सौमय एवं सुन्दर पदार्थ हैं, उन सब की अपेक्षा तुम अत्यदिक सुन्दरी हो। पर और अपर्थ सबसे परे रहने वाली परमेश्वरी तुम ही हो। सर्वस्वरूपे देवी, कहीं भी सतसत्रूप जो कुछ वस्तुएं हैं और उन सब की जो शक्ती है, वह तुम ही हो। एसी अवस्था में तुम्हारी स्थुती क्या हो सकती है, जो इसकी स्विष्टी, पालन और सनहार करते हैं, उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा के अधीन कर दिया है, तब तुम्हारी स्थुती करने में यहां कौन समर्थ हो सकता है। मुझको भगवान शंकर को तथा भगवान विश्नु को भी तुमने ही शरीर धारन कराया है, अता तुम्हारी स्तुती करने की शक्ती किसमे है। देवी, तुम तो अपने इनुदार प्रभावों से ही प्रशंसित हो, ये जो दोनों दुर्धर्श असुर मधु और केटब हैं, इनको मोह में दाल दो और जगदीश्वर भगवान विश्नु को शीग रही जगा दो, साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असुरों को मार डाल की इस प्रकार स्तुती की, तब वेके नेत्र, मुक, नासिका, बहु, खृदय और वक्षस्थल से निकलकर अव्यक्त जन्मा ब्रहमाजी की दृष्टी के समक्ष खड़ी हो गई, योग निद्रा से मुक्त होने पर जगत के स्वामी भगवान जनार्दन उसे कार्नव के जल पांच हजार वर्षां तक केवल बाहु युद्ध किया, वे दोनों भी अत्यांद बल के कारण उनमत हो रहे थे, इधर महमाया ने भी उन्हें मोहमे डाल रखा था, इसलिए वे भगवान विश्णु से कहने लगे, हम तुम्हारी वीर्दा से संतुष्ठ हैं, तुम हम लो इस प्रकार धोखे में आ जाने पर जब उन्होंने संपूर्ण में जल ही जल देखा, तब कमल नयन भगवान से कहा, जहां प्रित्वी जल में डूबी हुई नहों, जहां सूखा स्थान हो, वहीं हमारा वद करो, सौ माइनस एक सो एक, रिशी कहते हैं, एक सो दो, तब तब कहकर शंक, चक्र और गदाधारन करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तक अपनी जांग पर रख कर चक्र से कार डाले, इस प्रकार ये देवी महामाया ब्रह्माजी की स्तुति करने पर स्वयम प्रकट हुई थी, अब कुनह तुम से उनके प्रभाव का वर्नन करता सुनो, एक सो तीन माइनस एक सो चार, इस प्रकार श्रीमा कंडिय पुरान में सावर्निक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्म्य में मधु कैटब वद, नामक पहला अध्याय पूरा हुआ एक, दुर्गा सब्चती पाठ, दूसरा अध्याय हिंदी में, देवताओं के तेज से देवी का प्रादुर्भाव और महिशासुर की सेना का वद, महर्शी मेधा बोले प्राचीन काल में देवताओं और असुरों में पूरे सौ वर्षों तक घोर युद्ध हुआ था और की भगवान शंकर विराजमान थे, देवताओं ने अपनी हार का सारा वृतांत भगवान श्री विश्नु और शंकर जी से कह सुनाया, वह कहने लगे है प्रभु, महिशासुर सूर्य, चंद्रमा, इंद्र, अगनी, वायू, यम, वरुन तथा अन्य देवताओं के सब अध देवताओं की बातें सुनकर भगवान श्री विश्नु और शंकर जी को दैत्यों पर बड़ा गुसा आया, उनकी भोहें तंग गई और आँखें लाल हो गई, गुसे में भरे हुए भगवान विश्नु के मुख से बड़ा भारी तेज निकला और उसी प्रकार का तेज भगवान शंकर, ब्रमहा और इंद्रा आदी दूसरे देवताओं के मुख से प्रकट हुआ, फिर वह सारा तेज एक में मिल गया और तेज का पुंज वहें से दिखता था जैसे की जाजवल यमान परवत हो, देवताओं ने देखा कि उस परवत की जवाला चारों और फैली हुई थी और देवताओं के शरीर से प्रकट हुए तेज की किसी अन्य तेज से तुलना नहीं हो सकती थी, एक स्थान पर इकठा होने पर वह तेज एक देवी के रूप में परिवर्तित हो गया और अपने प्रकाश से तीनों लोगों में व्याप्त जान पड़ा, वह प्रित्वी के तेज से उसके शिर के बाल बने, भगवान श्री विश्नु के तेज से उसकी बुजाएं बनी, चंद्रमा के तेज से दोनो स्तन और इंद्र के तेज से जंगा तथा पिंडली बनी और प्रित्वी के तेज से नितंभ भाग बना, ब्रमा के तेज से दोनो चर महिशासुर से पराजित देवता उस देवी को देखकर अत्यन प्रसन हुए। वरुन ने उसे पाश दिया। प्रजापती ने उस देवी को स्वटिक की माला दी और ब्रमाजी ने उसे कमदलूर दिया। इनकुमहलाने वाले सुंदर कमलों की मालाएं भेट की। समुद्र ने सुंदर कमल का फूल भेट किया। हिमाला ने सवारी के लिए सिंग और तरह तरह के रत्न देवी को भेट किये। यक्षराज कुबेर ने मधु से भरा हुआ पात्र और शेशनाग ने उन्हें बहमुल्य मनियों से विभूशित नागहार भेट किया। इसी तरह दूसरे देवताओं ने भी उसे आभूशन और अस्त देकर उसका सम्मान किया। इसके पश्चात देवी ने उच्चस्वर से गरजना की। उसके इस भयनकर नाद से आकाश गूंज उठा। देवी का वह उच्चस्वर से किया हुआ सिंग नाद समा न सका। अकाश उनके सामने छोटा प्रतीत होने लगा। उससे बड़े जोर की प्रतीध्वनी हुई जिससे समस्त विश्व में हलचल मच गई और समुद्र काप उठे पृत्वी डोलने लगी और सब के सब परवत हिलने लगे। देवताओं ने उस समय प्रसन हो सिंग वाहिनी जगत मई देवी से कहा देवी तुम्हारी जय हो इसके साथ महर्शियों ने भक्ती भाव से विनम रहोकर उनकी स्तुती की। संपूर्ण त्रिलोकी को शोक मगन देखकर डैत्यगन अपनी सेनाओं को साथ लेकर और हत्यार आदी सजाकर उठ खड़े हुए महिशासुर के क्रोध की कोई सीमा नहीं थी। उसने क्रोध में भर कर कहा यह सब क्या उत्पात है फिर वह अपनी सेना के साथ उस ओर दोड़ा जिस ओर से भयनकर नाद का शब्द सुनाई दिया था और आगे पहुँच कर उसने देवी को देखा जो की अपनी प्रभासे तीनों लोकों को प्रकाशित कर रही थी। उसके चरणों के भार से प्रित्वी दबी जा रही थी। माते के मुकुट से आकाश में एक रेखा सी बन रही थी और उसके धनुष की तिनकोर से सब लोग शुब्ध हो रहे थे। देवी अपनी सहस्त्रों भुजाओं को संपूर्ण दिशाओं में फैलाए खड़ी थी। इसके पश्चात उनका देथियों के साथ युद्ध छिर गया और कई प्रकार के अस्तुष अस्त्रों से सबकी सब दिशाएं उदभाशित होने लगी। विडाल नामक असुर एक करोल रथियों सहित लड़ने को तेयार था। इन सबके अतिरिक्त और भी हजारों असुर हाथी और घोले साथ लेकर लड़ने लगे और इन सबके पश्चात महिशासुर करोलों रथों हाथियों और घोलों सहित वहां आकर देवी के साथ लड़ने लगे मगर देवी ने क्रोध में भर कर खेल ही खेल में उनके सबस्त्रों शस्त्रों को काद दिया इसके पश्चात रिशियों और देवताओं ने देवी का कीस्तुती आरंब कर दी और वह प्रसन होकर असुरों के शरीरों पर अस्तु शस्त्रों की वर्शा करती रही देवी क वाहन भी क्रोध में भर कर दैत्य सेना में इस प्रकार विचरने लगा जैसे की वन में दावानल फैल रहा हो। पह resumes दिया कितने ही असुरों को उसने पास में बांद कर प्रित्वी पर धर्ग असीटा, कितनों को अपनी तल्वार से टुकडे दो कर दिये और कितनों को गधा की चोट से धर्ती पर सुला दिया, कई दैत्य मूसल की मार से घायल होकर रक्त वमन करने लगे और कई शूल से छ जाएं कट गई और वह प्रित्वी पर गिर पड़े। कितने ही सिरों वह पैरों के कटने पर भी भूमी पर से उट खड़े हुए और शस्त्र हाथ में लेकर देवी से लड़ने लगे और कई देट्यगन भूमी में बाजों की ध्वनी के साथ नाच रहे थे। इस तरह देवी ने असुरों की विशाल सेना को क्षंभर में इस तरह से नश्ट कर डाला जैसे त्रिनकाश्ट के बड़े समूह को अगनी नश्ट कर डालती है और देवी का सिंग भी गर्दन के बालों को हिलता हुआ और बड़ा शब्द करता हुआ असुरों के शरीरों से मा महर्शी मेध ने कहा महिशासूर की सेना नश्ट होती देखकर उस सेना का सेना पती चिक्षूर क्रोध में भर देवी के साथ युद्ध करने के लिए आगे बढ़ा। वह देवी पर इस प्रकार बानों की वर्शा करने लगा, मानो सुमेरु परवत पानी की धार बरसा रहा हो। इस प्रकार देवी ने अपने बानों से उसके बानों को काट डाला तथा उसके घोलो वसारती को मार दिया, साथ ही उसके धनुष और उसकी अत्यंत उची ध्वजा को भी काट कर नीचे गिरा दिया, उसका धनुष कर जाने के पश्चात उसके शरीर के अंगों को भी अपने बानों से बींद दिया, धनुष घोलो और सारती के नश्ट हो जाने पर वह सुरधाल और तलवार लेकर देवी की तरफ आया, उसने अपनी तीक्षंधार वाली तलवार से देवी के सिंग के मस्तक पर प्रहार किया और बड़े वेग से देवी की बाई भुजा पर वार किय किन्तु देवी की बाई भुजा को छूते ही उस देट्य की तलवार तूट कर दो टुकड़े हो गई, इससे देट्य ने क्रोध में भर कर शूल हाथ में लिया और उसे भधरकाली देवी की ओर फेका, देवी की ओर आता हुआ वह शूल आकाश से गिरते हुए सूर्य के समा किन्तु देवी ने के साथ ही शक्ती से प्रहार किया, किन्तु देवी ने अपनी हुनकार से ही उसे तोड़कर प्रित्वी पर डाल दिया। कि चोटों से उदग्र को भी मार दिया। कराल को दातों, मुक्कों और थपड़ों से चून कर डाला। कुरूध हुई देवी ने गदा के प्रहार से उद्धत दैत्य को मार गिराया। भिंदिपाल से वाशकल को, बानों से ताम्र तथा अंधक को मौत के घाट उतार दिया तीनों नेत्रों वाली परमेश्वरी ने त्रिशूल से अबरासय, अबरवियो और महानू नामक राकशसों को मार गिराया। उसने अपनी तलवार से विडाल नामक दैत्य का सिरकार डाला तथा अपने बानों से दुर्धर और दुर्मुख राकशसों को यमलोग को कितनों को पूच से, कितनों को सींगों से, बहुतों को दोडाने के वेग से, अनेकों को सिंगनाच से, कितनों को चक्कर देकर और कितनों को श्वास वायू के जोंकों से पृत्वी पर गिरा दिया। वह दैत्य इस प्रकार गनों की सेना को गिरा देवी के सिंग को मारने के लिए दोड़ा। इस पर देवी को बड़ा गुसा आया। उधर दैत्य भी क्रोध में भर कर धरती को खुरों से खोदने लगा तथा सींगों से परवतों को उखार दो कर धरती पर फेंकने लगा और पड़ने लगे। इस तरह करोध में भरे हुए राक्षस को देख चंडिका को भी करोध आ गया और वह उसे मारने के लिए करोध में भर गई। देवी ने पाश्वेक्र दैत्य को बांध लिया और उसने बंद जाने पर दैत्य का रुप त्याग दिया और सिंग का रूप अपने बानों के साथ उस पुरुष को उसकी तलवार धाल सहिद बींद डाला, इसके पश्चात वहाती के रूप में दिखाई देने लगा और अपनी लंबी सून से देवी के सिंग को कीचने लगा और गरजने लगा। देवी अपने वानों से उसके फेके हुए परवतों को चूर्म करती हुई बोली ओमूर। इसके पश्चात सारी राक्षस से नहाहाकार करती हुई वहां से भाग खड़ी हुई और सब देवता अत्यन प्रसन हुए तथा रिशियों महर्शियों सहिद देवी की स्तुति करने लगे, गंधर वराज गान करने तथा अपसरायन रित्य करने लगी। तीसरा अध्याय पूरा हुआ, जै माता दी, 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 दुर्गा सब्थशती पार्ट चौथा अध्याय हिंदी में, इंद्रादी देवताओं द्वारा देवी की स्तुति पुन्यात्माओं के घरों में तुम स्वयम लक्षमी रूप हो और पापियों के घरों में तुम अलक्षमी रूप हो और सत्कुल में उत्पन होने वालों के लिए तुम लज्जा रूप होकर उनके घरों में निवास करती हो। हे देवी, भगवान विष्णू, शंकर आदी किसी भी देवता ने तुम्हारा पार नहीं पाया, तुम सबकी आश्रे हो, यह संपूर्ण जगत तुम्हारा ही अंश्रूप है क्योंकि तुम सबकी आदी भूत प्रकृती हो हे देवी, तुम्हारे जिस नाम के उच्चारण से संपूर्ण यग्यों में सब देवता त्रिप्ती लाब करते हैं, वह स्वाहा तुम ही हो इसके अतिरिक तुम पित्रों की त्रिप्ती का कारण हो, इसलिए सब आपको स्वधा कहते हैं हे देवी, वह विद्या जो मोक्ष को देने वाली है, जो अचिंत्य महाग्यान, स्वरूपा है, तत्वों के सार को वश में करने वाले, संपूर्ण दोशों को दूर करने वाले, मोक्ष की इच्छा वाले, मुनिजन जिसका अभ्यास करते हैं, वह तुम ही हो, तुम वानी संसार की पीरा हरने वाली हो, हे देवी, जिससे सारे शास्त्रों को जाना जाता है, वहमेधा शक्ती तुम ही हो, और दुर्गम भवसागर से पार करने वाली नौब भी तुम ही हो, लक्ष्मी रूप से विश्नु भगवान के हिरदय में निवास करने वाली और भगवान मह तुम्हारा यही मुख जब क्रोध से भर गया तो उदैकाल के चंद्रमा की भाती लाल हो गया और तनी हुई भोहों के कारण विक्राल रूप हो गया उसे देखकर भी महिशासुर के शीग्र प्रान नहीं निकल गए यह बड़े आश्चरे की बात है आपके कुपित मुख के दर्शन करके भला कौन जीवित रह सकता है हे देवी तुम हमारे कल्यान के लिए प्रसन हो आपके प्रसन होने से इस जगत का अभ्यूदय होता है और जब आप क्रुध हो जाती है तो कितने ही कुलों का सर्वनाश हो जाता है यह हमने अभी अभी जाना है कि जब तुमने मह शासुर की बहुत बड़ी सेना को देखते दो मार दिया है। रहे नश्ट कर देती हो और स्थिर चित वालों के द्वारा चिंतन करने पर उन्हें और अत्यंत मंगल देती हो। कर सकती हो किन्तु तुम्हारा शत्रूओं को शस्त्रों के द्वारा मारना इसलिए है कि शस्त्रों के द्वारा मर कर विस्वर्ग को जावें। इस तरह से हे देवी, उन शत्रूओं के प्रती भी तुम्हारा विचार उत्तम है। हे देवी, तुम्हारे उग्रखर्ग की चमक से और त्रिशूल की नौक की कांती की किरनों से असुरों की आँखे फूट नहीं गई। उसका कारण यह था कि वे किरनों से शुभायमान तुम्हारे चंद्रमा के समान आनंद प्रदान करने वाले सुन्दर मुख को देख रहे थे। प्रिपा और युद्ध में निश्थूर्ता यह दोनों बाते तीनों लोकों में केवल तुम ही में देखने में आई है। तीनों लोकों में जो तुम्हारे सौ में रूप हैं तथा घोर रूप हैं उनसे हमारी रक्षा करो तथा इस प्रित्वी की रक्षा करो। हे अंबिके, आपके करपल्लवों में जो खटग, शूल और गदा आदी शस्त्र शोभा पा रहे हैं, उनसे हमारी रक्षा करो। महर्शी बोले की इस प्रकार जब सब देवताओं ने जगत माता भगवती की स्तुती की और नंद्वन के पुषपों तथा गंधनुलेपों द्वारा उनका पूजन किया और फिर सब ने मिलकर जब सुगंधित वदिव्यधूपों द्वारा उनको सुगंधी निवेधन की तब देवी ने प्रसन होकर कहा है देवताओं तुम सब मुझसे मनवाचित वर मांगो देवता बोले है भगवती तुमने हमारा सब कुछ कार्य कर दिया अब हमारे लिए कुछ भी मांगना बाकी नहीं रहा क्योंकि तुमने हमारे शत्रु महिशासुर को मार डाला है हे महेश्वरी तुम इस पर भी यदी हमें कोई वर्द देना चाहती हो तो बस इतना वर्दो की जब-जब हम आपका समरं करें तब-तब आप हमारी विपत्तियों को हरं करने के लिए हमें दर्शन दिया करो हे अंबिके जो कोई भी तुम्हारी स्तुति करे तुम उनको वितसमरिद्धी और वैभव देने के साथ ही उनके धन और स्त्रियादी संपत्ति बढ़ावे और सदाहम पर प्रसन रहें महर्शी बोले है राजन देवताओं ने जब जगत के लिए तथा अपने लिए इस प्रकार प्रशन किया तो बस तथास्तू कहकर देवी अंतरधान हो गई खेभूप जिस प्रकार तीनों लोकों का हित चाहने वाली यह भगवती देवताओं के शरीव से उत्पन हुई थी वह सारा वृतांद मैंने तुछ से कह दिया है और इसके पश्चात दुष्टसुरों तथा शुम्ब निशुम्ब का वद करने और सब लोकों की रक्षा करने के लिए जिस प्रकार गोरी देवी के शरीर से उत्पन हुई थी वह सारा वृतांद मैं यह थावत वर्णन करता हूँ दुर्गा सब्चती पार्ट चौथा अध्याय पूरा हुआ जै माता दी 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 दुर्गा सब्चती पार्ट पांचवा अध्याय हिंद धर्मराज और वरुन के अधिकार भी छीन कर स्वयम ही उनका उप्योग करने लगे। वार्यू और अगनी का कार्य भी वही करने लगे और इसके पश्चात उन्होंने जिन देवताओं का राज्य छीना था, उनको अपने अपने स्थान से निकाल दिया। इस तरह से अधिकार छीने हुए दैतियों तथा दैतियों द्वारा निकाले हुए देवता अप्राजिता देवी का स्मरन करने लगे कि देवी ने हमको वर्दिया था कि मैं तुम्हारी संपूर्ण विपत्तियों को नश्ट करके रक्षा करूंगी। निकाले हुए देवी को वर्द्वार ने वाली वर्द्विता देवी को रद्वार न म्सकार करते हैं और नेर्रिती राजाओं की लक्ष्मी तथा सरवानी को नम्सकार है। प्राणियों में चेतना कहलाती है उसको नम्सकार है। प्राणियों में चेतना कहलाती है उसको नम्सकार है। प्राणियों में श्रद्धा रूप से स्थित है उसको नम्सकार है। जो देवी सब प्राणियों में तुष्टी रूप से स्थित है उसको नम्सकार है। जो देवी संपूर्ण प्राणियों में मातर रूप से स्थित है उसको नम्सकार है। पूर्वकाल में देवताओं ने अपने अभीष्ट फल पाने के लिए जिसकी स्थिती की है और देवराजिंद्र ने बहुत दिनों तक जिसका सेवन किया है। वह कल्यान की साधना भूता ईश्वरी हमारा कल्यान और मंगल करे तथा सारी विपत्तियों को नश्ट कर डाले। असुरों के सताय हुए हम संपूर्ण देवता उस परमेश्वरी को इस समय नमस्कार करते हैं तथा जो भक्ती पूर्वक्स मरन किये जाने पर तुरंथी सब विपत्तियों को नश्ट कर देती है वह जग दंबा इस समय भी हमारा मंगल करके हमारी समस्त विपत्तियों को महर्शी मेधा ने कहा है राजन इस प्रकार जब देवता स्तुति कर रहे थे तो उसी समय पार्वती देवी गंगा में स्नान करने के लिए आई तब उनके शरीर से प्रकट होकर शिवादेवी बोली शुम्भ दैत्य के द्वारा स्वर्व से निकले हुए और निशुम्भ स दूद चंदमुंड वहां आए और उन्होंने परम मनोहर रूप वाली अंबिका देवी को देखा फिर वह शुम्भ के पास जाकर बोले महाराज एक अत्यंत सुंदर स्त्री हिमालय को प्रकाशित कर रही है वैसा रंग रूप आज तक हमने किसी स्त्री में नहीं देखा हे तीनों लोकों के हाथी, भोले और मनी इत्यादी जितने रत्न हैं वह सब इस समय आपके घर में शो भायमान हैं। शक्ती भी आपने चीन ली है और वरुन का पाश भी आपके भ्राता निशुम्ब के अधिकार में है और जो अगनी में न जल सके, ऐसे दो वस्त्र भी अगनी देव ने आपको दिये हैं। हे दैत्य राज, इस प्रकार सारी रत्नरूपी वस्त्वें आप संग्रा कर चुके हैं तो फिर आप यह कल्यानकारी स्त्रियों में रत्नरूप अनुपम्स्त्री आप क्यों नहीं ग्रहन करते। महर्शी मेधा बोले चंड मुंट का यहवचन सुनकर शुम्ब ने विचारा की सुग्रीव को अपना दूद बना कर देवी के पास भेजा जाए। प्रथम उसको सब कुछ समझा दिया और कहा कि वहाँ जाकर तुम उसको अच्छी तरह से समझाना और ऐसा उपाय करना जिससे वह प्रसन होकर तुरंत मेरे पास चली आए भली प्रकार समझा कर कहना। दूद सुभरीव परवत के उस रमनिय भाग में पहुंचा जहां देवी रहती थी। दूद ने कहा है देवी दैतियों का राजा शुम्ब जो इस समय तीनों लोकों का स्वामी है मैं उसका दूद हूँ और यहां तुम्हारे पास आया हूँ। संपूर्ण देवता उसकी आग्या एक स्वर से मानते हैं अब जो कुछ उसने कहला भेजा है वह सुनो। उसने कहा है इस समय संपूर्ण त्विलो की मेरे वश में है और संपूर्ण यग्यों के भाग को प्रिथक प्रिथक मैं ही लेता हूँ और तीनों लोकों में जितने श्रेश्ट रतन हैं वो सब मेरे पास हैं देवरा जिंद्र का वाहन ए रावत मेरे पास है जो मैंने चीन लिया है उच्छे श्रवा नामक भोड़ा जोक्शीर सागर मन्थन करने से प्रकट हुआ था उसे देवताओं ने मुझे समर्पित किया है हे सुन्द्री इनके अतिर यदि तु मुझे वरेगी तो तुझे अतुल महान ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी अता तुम अपनी बुद्धी से यह विचार कर मेरे पास चलियाओ। महर्शी मेधा ने कहा दूत के ऐसा कहने पर संपूर्ण जगत का कल्यान करने वाली भगवती दुर्गा मन ही मन मुस जो मुझे युद्ध में जीत लेगा और मेरे अभिमान को खंडित करेगा तथा बल में मेरे समान होगा वही मेरा स्वामी होगा। इसलिए शुम्भात्वा निशुम्भ यहां आवे और युद्ध में जीत कर मुझ से विवाह कर ले इसमें भला देर की क्या आवश्यकता ह दूत ने कहा है देवी, तुम अभिमान में भरी हुई हो, मेरे सामने तुम ऐसी बात न करो इस त्विलोकी में मुझे तो ऐसा कोई दिखाई नहीं देता जो कि शुम्ब और निशुम्ब के सामने थहर सके अता तुम मेरा कहना मान कर उनके पास चली जाओ नहीं तो जब वह तुम्हें केश पकड़ कर घसीटते हुए ले जाएंगे तो तुम्हारा गौरब नश्ट हो जाएगा इसलिए मेरी बात मान लो देवी ने कहा जो कुछ तुमने कहा ठीक है शुम्ब और निशुम्ब बड़े बलवान है लेकिन मैं क्या कर सकती हूँ क्योंकि मैं बिना विचारे प्रतिग्या कर चुकी हूँ इसलिए तुम जाओ और मैंने जो कुछ भी कहा है वह सब आदर पूरवक असुरिंद से कह द पूर्गा सब्च शती पाठ छथा अध्याय हिंदी में धूम्रलोचन वद महर्शी वृतान तुसे कह सुनाया दूत की बात सुन सुरेंद्र के क्रोध का पारावर न रहा और उसने अपने सेनापती धूम्रलोचन से कहा धूम्रलोचन तुम अपनी सेना सहित शीग्र वहा ले आओ यदि उसकी रक्षा के लिए कोई दूसरा खड़ा हो चाहे वह देवता यक्षत्व गंधर्वी क्यों न हो उसको तुम अवश्य मार डालना महर्शी मेधा ने कहा शुम्ब के इस प्रकार आग्या देने पर धूम्रलोचन साथ हजार राक्षसों की सेना को साथ ले देवी बोली असुरेंद्र का भेजा हुआ तेरे जैसा बल्वान यदि बलपूर्वक मुझे ले जावेगा तो ऐसी दशा में मैं तुम्हारा कर ही क्या सकती हूँ महर्शी मेधा ने कहा ऐसा कहने पर धूम्रलोचन उसकी ओर लपका किन्तु देवी ने उसे अपनी हुनकार से ही भस्न कर डाला ये देखकर असुर सेना खुर्ध होकर देवी की ओर बड़ी परन्तु अंविका ने उन पर तीके बानों शक्तियों तथा फरसों की वर्षा आरंभ कर दी इतने में देवी का वहन भी अपनी ग्रिवा के बालों को जटकता हुआ और बड़ा भारी शब्द करता हुआ असुर सेना में कूट पड़ा उसने कई असुर अपने पंजों से, कई अपने जबडों से और कई को धर्ती पर पटक कर अपनी दारों से घायल करके मार डाला उसने कई असुरों के अपने नक से पेट फार डाले और कई असुरों का तो केवल थपर मार कर सिर धर से अलग कर दिया कई असुरों की भुजाएं और सिर्थ तोर डाले और गर्दन के बालों को हिलाते हुए उसने कई असुरों को पकल कर उनके पेट फाड़ कर उनका रक्पी डाला इस प्रकार देवी के उस महा बल्वान सिंग ने क्षण्वर में असुर सेना को समाप्त कर दिया शुम्ह ने जब यह सुना कि देवी ने धुम्रलोचन असुर को मार डाला है और उसके सिंग ने सारी सेना का सनहार कर डाला है तब उसको बड़ा क्रोध आया उसके मारे क्रोध के उंट फड़कने लगे और उसने चंद तथा मुन्नामक महा असुरों को आग्या दी है चंद हे मुन्द तुम अपने साथ एक बड़ी सेना लेकर वहां जाओ और उस देवी के बाल पकड़कर उसे बांध कर तुरंत यहां ले आओ यदि उसको यहां लाने में किसी प्रकार का संदे हूँ तो अपनी सेना सहे तुस से लड़ते हुए उसको मार डालो और जब वल दुष्टा और उसका सिंध दोनों मारे जावे तब भी उसको बांध कर यहां ले आना दुर्गा सब्चति पाठ छठा अध्याय पूरा हुआ जे माता दी हिंदी में चंड और मुंद का वद महर्शी मेधा ने कहा दैत्यराज की आग्यापाकर चंड और मुंद चतुरंगीनी सेना को साथ लेकर हतियार उठाय हुए देवी से लड़ने के लिए चल दिये देवी जो सिंग पर बैठी हुई थी देखा जब असुर उनको पकड़ने के लिए तलवारें लेकर उनकी और बड़े तब अंविका को उन पर बढ़ा क्रोध आया और मारे क्रोध के उनका मुख काला पढ़ गया उनकी भरे कुटियां चड़ गई और उनके ललाट में से अत असुर सेना पर तूट पड़ी और दैतियों का भक्षन करने लगी वह पार्शव रक्षकों, अनकुषधारी महावतों, हाथियों पर सवार योधाओं और घंटा सहित हाथियों को एक हाथ से पकड़ दो कर अपने मुँँ में डाल रही थी और इसी प्रकार वह भुड़ो रतों, सार्थियों वर रतों में बैठे हुए सेनिकों को मुँँ में डाल कर भयानक रूप से चबा रही थी, किसी के केश पकड़ कर, किसी को पैरों से दबा कर और किसी दैत्य को चाती से मसल कर मार रही थी, वर दैत्य के छोड़े हुए बड़े दो अस्टशस्त्रों को म में संपूर्ण दैत्य सेना को नश्ट कर दिया यह देख महा पराक्रमी चंड काली देवी की और पलका और मुंड ने भी देवी पर अपने भयानक बानों की वर्षा आरंब कर दी और अपने हजारों चक्र उस पर छोड़े उस समय वह चमकते हुए बानवच चक्र देवी के मुख में प्रविष्ठ हुए इस प्रकार देख रहे थे जैसे मानों बहुत से सूर्य मेगों की घटा में प्रविष्ठ हो रहे हो इसके पश्चात भयानकर शब्द के साथ काली ने अत्यंद जोश में भर कर विकट अटहास किया उसका भयनकर मुख देखा नहीं जाता था उसके मुख से श्वेद दातों की पंक्ती चमक रही थी फिर उसने तलवार हाथ में लेकर शब्द कहकर चंड के उपर आक्रमन किया और उसके केश पकड़कर उसका सिर काट कर अलग कर दिया चंड को मरा हुआ देखकर चंड अटःस के साथ कहने लगी है देवी चंड और मुंद दो महा दैत्यों को मारकर तुम्हे भेट कर दिया है अब शुम्भ और निशुम्भ का तुम को स्वयम वद्द करना है महर्शी मेधा ने कहा वहां लाए हुए चंड और मुंद के सिरों को देखकर कल्यानकाई च जै माता दी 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 दुर्गा सब्चति पार्थ आठवा अध्याय हिंदी में रक्ट बीजवाद महर्शी मेधा ने कहा चंड और मुन नामक असुरों के मारे जाने से और कम्बू नामक 84 सेनापती भी युद्ध के लिए जाएं और कोटी वीर्य नामक 50 सेनापती और धौम्रकुल नाम के 100 सेनापती प्रस्थान करें, कालिक, दोहरिद, मौर्य और कालके यह दैत्य भी मेरी आग्या से सचकर युद्ध के लिए कुछ करें, भयानक शासन करने वाला असुरों का स्वामी शुम्विस प्रकार आग्या देकर बहुत बड़ी सेना के साथ युद्ध के लिए चला, उसकी सेना को अपनी ओर आता देखकर चंडिका ने अपनी धनुष की तिनकोर से प्रित्वी और आकाश के बीच का भाग गुंज उठा और इसके साथ ही देवी को सुनकर राक्षसी सेना ने देवी तथा सिंग को चारों और से घेर लिया। श्रीहरी की शक्ती वाराही वारा का शरीर धारन करके आई और नरसिंग के समान शरीर धारन करके उनकी शक्ती नारसिन ही भी आई उसकी गर्दन के जटकों से आकाश के तारे तूट परते थे और इसी प्रकार देवराज इंद्र की शक्ती एंद्री भी अईराउत के उपर सवार होकर आई पश्चात इन देव शक्तियों से घिरे हुए भगवान शंकर ने चंडिका से कहा मेरी प्रसन्नता के लिए तुम शीग रही इन असुरों को मारो इसके पश्चात देवी के शरीर में से अत्यंत उग्ररूप वाली और सेकड़ों गीद्रियों के समान आवाज करने वाली चंडिका शक्ती प्रकट हुई उस अप्राजिता देवी ने धूमिल जटा वाले भगवान श्रीशिंकर जी से कहा है प्रभो आप मेरी और से दूट बनकर शुम्ब और निशुम्ब के पास जाए और उनत्यंत गर्वीले दैत्यों से कहिए तथा उनके अतिरिक्त और भी जो दैत्य वहां यूद्ध के लिए उपस्थे थो उनसे भी कहिए जो तुम्हें अपने जीवित रहने की इच्छा हो तो त्रिलोकी का राज्य इंद्र को दे दो देवताओं को उनका यग्यभाग मिलना आरंब हो जाए और तुम पाताल को लोड़ जाओ किन्तु यदी बलके गर्व से तुम्हारी लढने की इच्छा हो तो फिर आजाओ तुम्हारे मास से मेरी योगिनिया त्रिप्त होंगी चून की उस देवी ने भगवान शंकर को दूत के कार्य में नियुक्त किया था इसलिए वह संसार में शिवदूती के नाम से विख्यात हुई भगवान शंकर से देवी का संदेश पाकर उन दैतियों के क्रोध का कोई आर पार न रहा और वह जिस स्थान पर देवी विराजमान थी वहां पहुँचे और जाने के साथ ही उस पर बानों और शक्तियों की वर्शा करने लगे देवी ने उनके फिंके हुए बानों, शक्तियों, त्रिशूल और फरसों को अपने वानों से कार डाला और काली देवी उस देवी के साथ आगे खड़ी होकर शत्रूँ को त्रिशूल से विदीन करने लगी और खटवांग से कुचलने लगी ब्राह्मनी जिस तरफ दोलती थी, उसी तरफ अपने कमंडिलू का जल छिड़क कर डैतियों के वीरे वबल को नश्ट कर देती थी और इसी प्रकार महेश्वरी त्रिशूल से वैशनवी चक्र से और अत्यंत को पवाली कौमारी शक्ति द्वारा असुरों को मार रही थी औ इतनों ही को विदीर्म करके धर्ती पर डाल दिया। की बूंडे प्रित्वी पर जैसे ही गिर्ती थी तुरंद वैसे ही शरीर वाला तथा वैसा ही बल्वान देत्य प्रित्वी से उत्पन हो जाता था। लगा तो उसमें से हजारों ही पुरूश उत्पन हो गए। वैशनवी ने चक्र से और एद्री ने गदा से रखबीज को चोट पहुँचाए और वैशनवी के चक्र से घायल होने पर उसके शरीर से जो रखबहा उससे हजारों महा असुर उत्पन हुए। जिनके द्वारा यह जगत व्याप्त हो गया, कौमारी ने शक्ती से, वाराही ने खडगसे और महेश्वरी ने त्रिशूल से उसको घायल किया। इस प्रकार क्रोध में भरकर उस महादैत्य ने सब मात्र शक्तियों पर प्रिथक प्रिथक गदा से प्रहार किया। महादैत्यों को भक्षन करती हुई तुम रन भूमी में विचरो। इस प्रकार रक्षीन होने से यह दैत्य नश्ट हो जाएगा, तुम्हारे भक्षन करने के कारण अन्य दैत्य नहीं होगे। काली से इस प्रकार कहकर चंडिका देवी ने रक बीच पर अपने त्रिशूल से प्रहार किया और काली देवी ने अपने मुख में उसका रक्ष ले लिया। किंतु रक्ष बीच के शरीर से बहुत सा रक बेहने लगा, लेकिन ऊसके गिरने के साथ ही काली ने ऊसको अपने मुख में ले लिया। काली के मुख में उस रक्ट से जो असुर उत्पन हुए, उनको उसने भक्षन कर लिया और रक्ट को पीती गई, तदनंतर देवी ने रक्ट बीज को जिसका की खून काली ने पिया था, चंदिका ने उस देत्य को बज, बान, खडगा तथा रिष्टी एक्त्यादी से मार डा हे राजन, अनेक प्रकार के शस्त्रों से मारा हुआ और खून से वंचित वह महादयत्य रक्ट बीज पृत्वी पर गिर पड़ा, हे राजन, उसके गिरने से देवता अत्यन प्रसन हुए और माताएं उन असुरों का रक्ट पीने के पश्चात उद्धत होकर मृत्य करने अध्याय पूरा हुआ, जै माता दी, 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 दुर्गा अध्याय हिंदी में, निशुम्भ वद, राजा ने कहा है रिशे राज, आपने रकबीज के वद से संबंध रखने वाला वृतांत मुझे सुनाया, अब मैं रकबीज के मरने के पश्चात क्रोध में भरे हुए शुम्भ व निशुम्भ ने जो कर्म किया, व सुनना चाहता ह महर्शी मेधा ने कहा रकबीज के मारे जाने पर शुम्भ और निशुम्भ को बड़ा क्रोध आया और अपनी बहुत बड़ी सेना का इस प्रकार सर्वनाश होते देखकर निशुम्भ देवी पर आक्रमन करने के लिए दोड़ा, उसके साथ बहुत से बड़े बड़े दोड़े और महाप्राक्रमी शुम्भ अपनी सेना सहित चंडिका को मारने के लिए बड़ा, फिर शुम्भ और निशुम्भ का देवी से घोर युद्ध होने लगा और वह दोनों असुरिस प्रकार देवी पर बान फेंकने लगे जैसे मेगों से वर्षा हो रही हो, उन दो दोड़ा, पर और धाल कर जाने पर निशुम्भ ने देवी पर शक्ती से प्रहार किया, देवी ने अपने चक्र से उसके दो टुकड़े कर दिये, फिर क्या था दैत्य मारे क्रोध के जल भुन गया और उसने देवी को मारने के लिए उसकी ओर शूर फेंका, किन्तु देव देवी ने अपने मुके से उसको चूर चूर कर डाला, फिर उसने देवी पर गदा से प्रहार किया, देवी ने त्रिशूल से गदा को भस्म कर डाला, इसके पश्चात वफरसा हाथ में लेकर देवी की ओर लपका, देवी ने अपने तीके वानों से उसे धर्ती पर सुला अपने पराक्रमी भाई निशुम्ब के इस प्रकार से मरने पर शुम्ब क्रोध में भर कर देवी को मारने के लिए दोड़ा। अपने दातों तथा हाथों को पूरित कर दिया, फिर आकाश में उच्छलकर काली ने अपने दातों तथा हाथों को प्रित्वी पर पढ़का, उसके ऐसा करने से ऐसा शब्द हुआ, जिससे कि उससे पहले के सारे शब्द शान्थ हो गए, इसके पश्चात शिवदूती ने असुरों के लिए भै उत्पन करने वाला अट्थास किया जिससे सुनकर देत्य थर्रा उठे और शुम्व को बड़ा क्रोध हुआ, फिर अंबिका ने उसे अरे दुष्ट, खड़ा रह, खड़ा रह, कहा तो आकाश से सभी देवता, जै हो, जै हो, बोल उठे, शुम्व न वहां आकर ज्वालाओं से युकतेक अत्यंत भयन कर शक्ती चोली जिसे आते देखकर देवी ने अपनी महुल का नामक शक्ती से कार डाला, हे राजन, फिर शुम्व के सिंगनाद से तीनों लोग व्याप्त हो गए और उसकी प्रतिध्वनी से ऐसा घोर शब्द हुआ, जि जब उसकी मूर्चा दुर हुई तो वह धनुष लेकर आया और अपने बानों से उसने देवी काली तथा सिंग को भायल कर दिया, फिर उस राक्षस ने दस हजार भुजाएं धारन करके चक्रादी आयुधों से देवी को आच्छा दित कर दिया, तब भगवती दुर्गा जब भगवती देवी काली तो वह धनुष ने कुपित होकर अपने बानों से उन चक्रों तथा बानों को काड़ डाला, यह देखकर निशुम हाथ में गदा लेकर चंडिका को मारने के लिए दोडा, उसके आते ही देवी ने तीक शंधार वाले खग से उसकी गदा को जाओं को दुखी करने वाले निशुम त्रिशुल हाथ में लिए हुए आता देखकर चंडिका ने अपने शूल से उसकी छाती पर प्रहार किया और उसकी छाती को चीर डाला, शूल विदीन हो जाने पर उसकी छाती में से एक उस जैसा ही महापराक्रमी डैत्य थाहरजा, कहता हुआ निकला, उसको देखकर देवी ने बड़े जोर से ठहाका लगाया, अभी वह निकलने भी ना पाया था किन उसका सिर अपनी तलवार से काट डाला, सिर के कटने के साथ ही वह प्रित्वी पर गिर पड़ा, तदनंतर सिंग दहार दहार कर असुरों का भक्षन करने लगा और काली शिवदुती भी राक्षसों का रख पीने लगी, कौमारी की शक्ती से कितने ही, महादेत्य नश्ट हो गए, ब्रहमाजी के कमंडल के जल से कितने ही असुर समाप्त हो गए, कई दैत्य माहेश्वरी के त्रिशूल से विदीन होकर प्रित्वी पर गिर पड़ और बाराही के प्रहारों से छिन भिन होकर धराशाई हो गए, वैश्नवी ने भी अपने चक्र से बड़े-बड़े महापराक्रमियों का कच्मोर निकाल कर उन्हें यमलोग भेज दिया और एद्री से कितने ही महबली राक्षस तुकड़े दो हो गए, कई दैत्य मारे गए कई भाग गए, कितने ही काली शिवदुती और सिंग ने भक्षन कर लिये। तु अहनकार से गर्व मत कर क्योंकि तु दूसरों के बल पर लड़ रही है। देवी ने कहा है दुष्ट, देख मैं तो अकेली ही हूँ, इस संसार में मेरे सिवा दूसरा कौन है, यह सब मेरी शक्तिया है, देख, यह सब की सब मुझ में प्रविष्ठ हो रही है। इसके अशी मेधा ने कहा तब देवताओं तथा राक्षसों के देखते दो देवी तथा शुम्भ में भयनकर युद्ध होने लगा। अंबिका देवी ने सेकडों अस्त शस्त छोड़े, उधर दैत्यराज ने भी भयनकर अस्त्रों का प्रहार आरंब कर दिया। देवी के छोड जाने पर देट्यंद ने शक्ती चलाई लेकिन देवी ने उसे भी काट कर फेंक दिया फिर देट्यंद चमकती हुई धाल लेकर देवी की और दोड़ा किन्तु जब वह देवी के समीप पहुंचा तो देवी ने अपने तीक्षन वानों से उसकी चमकने वाली धाल को भी का पर खाकर पहले तो दैत्य प्रित्वी पर गिर पढ़ा किंतु तुरंथ ही वहुट खड़ा हुआ फिर वह देवी को पकड़ कर आकाश की और उचला और वहां जाकर दोनों में युद्ध होने लगा वह युद्ध रिशियों और देवताओं को आश्चर्य में डालने वाला देवी आकाश में दैत्य के साथ बहुत देर तक युद्ध करती रही फिर देवी ने उसे आकाश में घुमा कर प्रित्वी पर गिरा दिया दुष्टात्मा दैत्य पुना उठकर देवी को मारने के लिए दोड़ा तब उसको अपनी ओर आता हुआ देखकर देवी ने उसकी छाती विदीन करके उसको प्रित्वी पर पटक दिया देवी के त्रिशूल से घायल होने पर उस दैत्य के प्रान पकेरू उर गए और उसके मरने पर समुद्र, द्वीप, परवत और प्रित्वी सब काँपने लग गए तदनंतर उस दुष्टात्मा के मरने से संपूर्ण जगत प्रसंद वस्वस्थ हो गया तथा आकाश निर्मल हो गया पहले जो उत्पात सूचक मेग और उलकापात होते थे वह सब शान्थ हो गए उसके मारे जाने पर नदिया अपने ठीक मार्ग से बहने लगी संपूर्ण देवताओं का हृदय हर्ष से भर गया और गंधर्विया सुंदर गान गाने लगी गंधर्व बाजे बजाने लगे और अपसराय नाचने लगी पप्वित्र वायू बहने लगी सूर्य की कांती स्वच हो गई यग्यशालाओं की बुझी हुई अगनी अपने आप प्रजवलित हो उर्ठी तथा चारों दिशाओं में शांती फैल गई दुर्गा सब्चती पार्ट दस्वां अध्याए पूरा हुआ जै माता दी जै माता दी जै माता दी दुर्गा सब्चती पार्ट ग्यारवां अध्याए हिंदी में देवताओं का देवी की स्तुती करना और देवी का देवताओं को वर्दान देना महर्शी मेधा कहते हैं दैत्य के मारे जाने पर इंद्रादी देवता अगनी को आगे करके कात्याईनी देवी की स्तुति करने लगे उस समय अभीष्ट की प्राप्ती के कारण उनके मुख खिले हुए थे देवताओं ने कहा हे शर्नागतों के दुख दूर करने वाली देवी तुम प्रसन हो हे संपूर्ण जगत की माता तुम प्रसन हो विंद्यश्वरी तुम विश्व की रक्षा करो क्योंकि तुम इस चर और अचर की इश्वरी हो हे देवी, संपूर्ण जगत की आधार रूप हो क्योंकि तुम पृत्वी रूप में भीस्थित हो और अत्यंत पराक्रम वाली देवी हो तुम विश्नु की शक्ती हो और विश्व की बीज पर ममाया हो और तुमने ही इस संपूर्ण जगत को मोहित कर रखा है तुम्हारे प्रसन होने पर ही यह पृत्वी मोक्ष को प्राप्थ होती है हे देवी, संपूर्ण विद्याएं तुम्हारे ही भिन-भिन स्वरूप हैं इस जगत में जितनी स्ट्रियां हैं वो सब तुम्हारी ही मूर्तियां हैं एक मात तुमने ही इस जगत को व्याप्त कर रखा है। तुम्हारी स्तुती किस प्रकार हो सकती है क्योंकि तुम परम बुद्धी रूप हो और संपूर्ण प्रानी रूप स्वर्ग और मुक्ती देने वाली हो। अतह इसी रूप में तुम्हारी स्तुती की गई है। तुम्हारी स्तुती के लिए इसे बढ़कर और क्या युप्तियां हो सकती हैं, संपूर्ण जिनों के हृदे में बुद्धी रुप होकर निवास करने वाली, स्वर्ध तथा मोक्ष प्रदान करने वाली है नारायनी देवी, तुमको नमस्कार है, कलाकाश्था आदी रूप स अवस्थाओं को परिवर्तन की ओर ले जाने वाली तथा प्रानियों का अंत करने वाली नारायनी तुमको नमस्कार है, हे नारायनी, संपूर्ण मंगलों के मंगलरुप वाली, हे शिवे, हे संपूर्ण प्रयोजनों को सिधा करने वाली, हे शरनागत्वत्सला, तीन नेत् तुमको नमसकार है, स्विष्टी, स्तिती तथा सनहारव की शक्तिभूता, सनातनी देवी गुनों का आधार तथा सर्व सुखमई नारायनी तुमको नमसकार है हे शरन में आये हुए शरनागतों दीन दुखियों की रक्षा में तत पर संपूर्ण पीडाओं को हरने वाली है नारायनी तुमको नमसकार है, हे नारायनी, तुम ब्रमानी का रूप धारन करके हंसों से जुते हुए विमान पर बैठती हो तथा कुछ से अभिमंतरित जलचिलकती रहती हो तुम्हे नमसकार है, महेश्वरी रूप से त्रिशूर, चंद्रमा और सर्पों को धारन करने वाली है महा व्रिशब वाहन वाली नारायनी तुम्हे नमसकार है, मोरों तथा मुपकुटों से घिरी रहने वाली महाशक्ती को धारन करने वाली है कौमारी रूप धारिनी पुग्र नर्सिंग रूप से दैतियों को मारने वाली त्रिभुवन की रक्षा में सनलग्म रहने वाली नारायनी। हे लक्ष्मी, लज्जा, महाविद्या, श्रध्धा, पुष्टी, स्वधा, ध्रुवा, महारत्री तथा महाविद्या रूपा नारायनी। ज्वालाओं के समान भयन कर अति उग्र एवं संपूर्न असुरों को नश्ट करने वाला तुम्हारा त्रिशूल हमें भयों से बचावे, तुमको नमस्कार है। हे देवी, जो अपने शब्द से इस जगत को पूरित करके दैत्यों के तेज को नश्ट करता है वह आपका घंता इस प्रकार हमारी रक्षा करे जैसे की माता अपने पुत्रों की रक्षा कारती है। हे चंडिके, असुरों के रक्त और चर्वी से चर्चित जो आपकी तलवार है, वह हमारा मंदल करे। हम तुमको नमस्कार करते हैं। हे देवी, तुम जब प्रसन होती हो तो संपूर्ण रोगों को नश्ट कर देती हो और जब रुष्ट हो जाती हो तो संपूर्ण वांचित कामनाओं को नश्ट कर देती हो और जो मनुषित तुम्हारी शरण में जाते हैं उन पर कभी विपत्ती नहीं आती। बलकि तुम्हारी शरण में गए हुए मनुशित दूसरों को अश्रे देने योग्य हो जाते हैं अनेक रूपों से बहुत प्रकार की मूर्तियों को धारन करके इन धर्मद्रोही असुरों का तुमने सनहार किया है वो तुम्हारे सिवा कौन कर सकता था चतुरदश विद्याएं, शत्षास्त्र और चारों वेद तुम्हारे ही प्रकाश से प्रकाशित हैं उनमें तुम्हारा ही वर्नन है और जहां राक्षस, विशेले सर्प शत्रुबन है वहां और समुद्र के बीच में भी तुम साथ रहकर इस विश्व की रक्षा करती हो एसे ही हमारे शत्रुओं से सदा हमारी रक्षा करती रहो संपूर्ण जगत के पाप नश्ट कर दो और पापों तथा उनके फल स्वरूप होने वाली महामारी आदी बड़े दो उपद्रवों को शीग रही दूर कर दो विश्व की पीरा को हरने वाली देवी शरन में पड़े हूँ पर प्रसन हो त्रिलोक निवासियों की पूजनिय परमेश्वरी हम लोगों को वर्दान दो देवी ने कहा है देवताओं मैं तुमको वर्देने को तैयार हूँ आपकी जैसी इच्छा हो वैसा वर मांग लो मैं तुमको दूंगी देवताओं ने कहा है सरवेश्वरी तिलोकी के निवासियों की समस्त पीराओं को तुम इसी प्रकार हरती रहो और हमारे शत्रूओं को इसी प्रकार नश्ट करती रहो देवी ने कहा वैवस्वत मनवंतर के 27 में यूग में दो और महा असुर शुम्भ और निशुम उत्पन होगे उस समय मैं नंद गोप के घर से यशोदा के गर्ब से उत्पन होकर विंध्याचल परवत पर शुम्भ और निशुम का सनहार करूँगी फिर अत्यंत भयंकर रूप से प्रित्वी पर अव्तीन होकर मैं वेप्रिचित्ती नामक दानवों का नाश करूँगी उन भयंकर महा असुरों को भक्षन करते समय मेरे दात अनार पुष्प के समान लाल होगे इसके पश्चात स्वर्ग में देवता और प्रित्वी पर मनुष्य मेरी स्तुती करते हुए मुझे रक्तदंतिका कहेगे फिर जब सौ वर्षों तक वर्षा न होगी तो मैं रिशियों के स्तुती करने पर आयोनिज नाम से प्रकट होँगी और अपने सौ नेत्रों से रिशियों की ओर देखूँगी अतह मनुष्य शताक्षी नाम से मेरा कीर्टन करेगे उसी समय मैं अपने शरीर से उत्पन हुए प्रानों की रक्षा करने वाले शाकों द्वारा सब प्रानियों का पालन करूँगी और तब इस प्रित्वी पर शाकम्हरी के नाम से विख्यात होँगी और इसी अफ्तार में मैं दुर्ग नामक महा असुर का वद करूँगी और ऊए मुझे भरामरी नाम से पुकारेगें इस प्रकार जब-जब प्रित्वी राक्षसों से पीइडित होगी तब-चब मैं अव्तरित होकर शत्रों का नाश करूंगी दूर्गा सप्षती पार्ट गयारह अध्याई पूरा हुआ जै माता दी, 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 दुर्गा सप्षती पाठ बारहवा अध्याय हिंदी में, देवी के चरित्रों के पाठ का महात्मिय, देवी बोली है देवताओं, जो मेरे महात्म्य को अश्टमी, चतुरदर्शी वनवमी के दिन एकाग्रचित से भक्ति पूर्वक सुनेगें, उनको कभी कोई पाप न रहेगा, पाप से उत्पन हुई विपत्ती भी उनको न सताएगी, उनके घर में दरिद्रता न होगी और न उनको प्रियजिनों का बिचोह और होगा, उनको किसी प्रकार का भहे न होगा, इसलिए प्रत्येक मनुश्य को भक्ति पूर्वक मेरे इस कल्यानकार अक महात्म्य को सदा पढ़ना और सुनना चाहिए, मेरा यह महात्म्य महामारी से उत्पन हुए संपूर्ण उपद्रवों को एवं तीन प्रकार के जिस धर्व मंदिर में या जिस स्थान पर मेरा यह स्तोत्र विधी पूर्वक पढ़ा जाता है, उस स्थान का मैं कभी भी त्याग नहीं करती और वहां सदा ही मेरा निवास रहता है। महात्म्य वक अथाओं अित्याधी को सुनकर मनुश्य निर्भय हो जाता है और महात्म्य के श्रवन करने वालों के शत्रू नस्ठो हो जाते हैं तथा कल्यान की प्राप्ती है और उनका कुलाननदित हो जाता है। दीपक इत्यादी साम्रियो द्वारा पूजन करने से ब्राह्मन को भोजन करा के हवन करके प्रतिदिन अभिशेक करके नाना प्रकार के भोगों को अरपन करके और प्रतिक वर्षदान इत्यादी करके जो मेरी आराधना की जाती है और उससे मैं जैसी प्रसंद हो जाती हूँ वैसी प्रसंद में इस चरित्र के सुनने से हो जाती हूँ यह माहत्मय उश्रवन करने पर पापों को हर लेता है तथा आरोग्य प्रदान करता है मेरे प्रादुर्भाव का कीर्तन दुष्ट प्रानियों से रक्षा करने वाला है युद्ध में दुष्ट दैतियों का सनहार करने वाला है इसके सुनने से मनुष्य को शत्रूओं का भए नहीं रहता हे देवताओं तुमने जो मेरी स्तुती की है अत्वा ब्रमाजी ने जो मेरी स्तुती की है वो मनुश्यों को कल्यानमे बुद्धी प्रदान करने वाली है वन में सूने मार्ग में अत्वा दावानल से घिर जाने पर वन में चोरों से घिरा हुआ या शत्रूओं द्वारा पकड़ा हुआ जंगल में सिमों से, व्यागरों से या जंगली हाथियों द्वारा पीचा किया हुआ, राजा के कृध हो जाने पर मारे जाने के भैसे, समुद्र में नाव के डगमगाने पर बयान कर युद्ध में फसा होने पर, किसी भी प्रकार की पीडा से पीडित, घोर बाधाउं से देवतां के देखते ही देखते इंतरधान हो गई और संपूल्ण देवता अपने शत्रूँं के मारे जाने पर पहले की तरह ही अग्यभाग का उब्भौग करने लगे और उनको अपने अधिकार फिर से प्राप्त हो गई तथा युद्ध में देवताओं के शत्रूँं शु पुजन करके उसकी स्तुती करने से वो धन एवं पुत देती है और धर्म में शुब बुद्धी प्रदान करती है दुर्गा सब्शती पार्ट तेरहवा अध्याय हिंदी में राजा सूर्थ और वैशिय को देवी का वर्दान महर्शी मेधा ने कहा है राजन हे राजन तुम इसी परमेश्वरी की शरण में जाओ यही भगवती आराधना करने पर मनुश्य को भोग, स्वर्ग तथा मोख्ष प्रदान करती है माकंडे जी ने कहा महर्शी मेधा की यह बात सुनकर राजा सुर्थ ने उनुग्रवरत वाले रिशी को प्रणाम किया और राज्य के छिन जाने के कारण उसके मन में अत्यंद गलानी हुई और वह राजा तथा वैशिय तपस्या के लिए वन को चले गए और नदी के तड़ पर आसन लगाकर भगवती के दर्शनों के लिए तपस्या करने लगे दोनोंने नदी के तड़ पर देवी की मूर्ती बनाए और पुष्ट, धूप, डीप तथा हवंद्वारा उसका पूजन करने लगे पहले उन्होंने आहार को कम कर दिया, फिर बिल्कुल निराहार रहकर भगवती में मन लगाकर एक आग्रता पूर्वक उसकी आराधना करने लगे वो दोनों अपने शरीर के रक्ट से देवी को बली देते हुए तीन वर्ष तक लगातार भगवती की आराधना करते रहे यह सुन राजा ने अगले जन्म में नश्ट ना होने वाला अखन राज्य और इस जन्म में बलपूर्वक अपने शत्रूओं को नश्ट करने के पश्चात अपना पुनह राज्य प्राप्त करने के लिए भगवती से वर्दान मांगा और वैशिय ने भी जिसका चित संसार की और से विरक्त हो चुका था भगवती से अपनी मंदा तथा अंकार रूपा सकती को नश्ट कर देने वाले ज्यान को देने के लिए कहा देवी ने कहा हे राजन तुम शीग रही अपने शत्रूओं को मार कर पुनह अपना राज्य प्राप्त कर लोगे तुम्हारा राज्य स्थिर रहने वाला होगा फिर मृत्यू के पश्चात आप सूर्यदेव के अंच से जन लेकर सावरनिक मनु के नाम से इस प्रित्वी प राजा सुर्थ भगवान सूर्यदेव से जन लेकर इस प्रित्वी पर सावरनिक मनु के नाम से विख्यात हुए।